असलाम अलेकूं मैं हूं मुम्मद नाइंग प्रोफेसर आफ टेकनालोजी की एक नई वीडियो के साथ आज की वीडियो में हम मिड्रोल एड्स के बारे में डिसक्स करेंगे सबसे पहले हम देखेंगे मिड्रोल एड्स होते क्या हैं मिड्रोल एड्स को कौन लगा सकता है और मिड्रोल एड्स किस वीडियो पे लगते हैं और इसका लगाने का तरीके कार क्या है तो यह हम डेटेल से देखेंगे सबसे पहली बात यह है कि अगर आप यूट्यूबर हैं और आपका चैनल मोनेटाइज है तो उसके बाद आपने अपनी वीडियो पे एड्स आउन करना होते हैं अब आपको पता है कि वीडियो में एड्स हमारे पास डिफेंट तरह के चलते हैं कुछ ads होते हैं जो कि start में आते हैं कुछ होते हैं अच्छ हमारे पास ads ऐसे होते हैं जो कि आपकी video के दर्मियार में घर रहे होते हैं उनको हम बोलते है mid roll ads उसके बाद जो दूसरी बात यह है कि mid roll ads कौन सी वीडियो उसे लगते हैं तो mid roll ads जो हैं ये YouTube पहले 10 मिनट की वीडियो पर लगाता था अब अगर आपकी कोई भी वीडियो 8 मिनट या 8 मिनट से ज्यादा की है तो उस पर YouTube मिड्रोल एड्ज लगाता है एक तो YouTube उसको आटमेटिकली प्लेस करता है आपकी वीडियो के इसाब से जहां पर कोई वक्फा बगारा बनता है वहां पर लगा देता है और इसके अलावा आपके पास ये फसिल्टी है कि आप कुछ से भी अपनी वीडियो पर मिड्रोल एड्ज लगा सकते हैं हाँ जी जो भी आपकी वीडियो आट मिनुट से जहधा है तो उस वीडियो पर आप अपनी मर्जी से जितने मर्जी चाहें मड्रोल एड्ज लगा सकते हैं जी नाजरीन, तो computer screen पे हम आ चुके हैं, आपने सबसे पहले अपना YouTube चैनल open कर लेना है, इसके बाद आपके पास यहां पे option आ रही होती है, manage videos की, आपने इस पे click कर लेना है, जी तो इस तरह आपके सामने YouTube studio open हो जाएगा और तुमाम आपकी video सामने आ जाएगी, आपने क्या करना है, यहां से कोई भी अपनी आठ मिनट या उससे रदा की video select करनी है, उस पे middle ads प्लेस करने के लिए, तो मैं यहां से अपनी एक video select कर लेता हूँ, इसमें details पे click करना है, और उसके बाद आपने यहां से left bar में monetization को option को select कर लेना है, जी तो यहां पे आपके सामने ads आ रह है before video pre-roll, यह भी on है, और during video mid-roll, यह भी on है, और last पे आ रहा है after video post-roll, यह भी on है, अच्छे तो जो भी आपकी video 8 मिनट या उससे ज़्यादा की होगी, यह सिर्फ दर्म्यान वाल option सिर्फ उसी पे आएगा, during video जिसको mid-roll add बोलते हैं, तो यहां पे आपके पास option आ रही है, manage mid-rolls की, आपने इस पे click कर लेना है, जी तो इस तरह आपके सामने video open हो जाएगी, और देखें अभी तक इसमें आ रहा है, कि जसको mid-roll add बोलते हैं, यह पहले एक ही लगी हुई है, और यह है 11 minutes और 32 second video की, जब time होगे तब यह चलेगा, और यह मैंने place नहीं किया, यह YouTube ने hold करना है, और जहां पे आप add place करना चाते हैं, आपने इसको move करके लेके जाना है, त्राइ करें कि आप middle add ऐसी जगह पे लगाएं, जहां पे आप हमोश हो रहे हैं, थोड़ा बहुत, इसमें break आ रहा है, या आप किसी एक step से दूसरे step की तरफ move हो रहे है, जहां पे भी यहां पे add place करना चाता हूँ, इसको यहां पे मैंने क्या करना है, चोड़ना है, और मैं क्या करूँगा यह add break पे click कर दोगा, जी तो यह देखें कि यह अब आ रहा है कि दो मिनट और बत्ती सेकंड वीडियो के डियोरेशन दो मिनट बत्ती सेकंड होगा, तब यह add चल जा करना हूँ, अपनी इस वीडियो पे add place कर सकता हूँ, तो यहां पे add करना है तो यहां पे लिक आया और मैंने add break पे click कर देना, जी तो यह fourth bedroom add भी जो add होगा है, तो यह देखें इसके साथ duration भी आ रही है, कि यह किस time पे चलेंगी, यह वीडियो का क्या time होगा जब यह adds चले हैं, उसके बाद आपने क्या करना है, यह continue पे click कर देना, तो यह दुबारा आपको monetization का option पे ले आएगा, यहां पे देखें आप जो save का button है, यह highlight हो चुका है, आपने इस पे click कर देना, जी तो इस तरह यह आपकी changes जो है, वो save हो चुकी है, जी तो यह बिलकुल simple और असा आ सकते हैं, उमीद है, आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी, फिर भी अगर आपको कोई question हो या आपकी curious हो, तो आप comment box में comment कर सकते हैं, इसके लावा मेरे social media contact पर भी contact कर सकते हैं, इन्शालला मुलाकात होती है, जल्द ही एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए, पर इंगे nuestro झुलता की वीडियो के सकते हैं, इन्वी इनला में कर सकते हैं, बाज हैं, घज कर दोकर के सकते हैं, इन दोके वेइछ भीडियोंगाताबा, याख अवीडियोंगी खवादके हैं, आपकी पालीडियोंवा खवीये हैं, जुटरी, आपकी़ • आपकी ह